हेलो फ्रेंड, मैं अर्शी गया बिहार से और आप देख रहे हैं Arshi terrace garden. So friend, देखिए मैं अपने छत पे आ गई हूँ और हमारे छत पे विंटर का फ्लावर बहुत अच्छे से खिल रहा है। देखिए इस तरफ़ वेजिटेबल भी बहुत अच्छे से हो रही है और कुछ न्यू ग्रो बैग मंगवाई हूँ, उसमें मिट्टी फिल करके रखी हूँ। देखिए कुछ हार्वेस्टिंग है आज, जो सेम की हार्वेस्टिंग हो रही है, ये देसी सीम है और ये मैंने फ़ीस कंटेनर में लगा रखा है। बहुत अच्छे से छत पे सेम होता है और बहुत अच्छा फ्रूटिंग कर रहा है अभी। देखिए ये जितना मतलब दो ही बेल लगाई हूँ, फ़िश कंटेनर में लगा हुआ है। तो छत पे बहुत इजी ग्रो है सेम और बैगन भी बहुत अच्छे से फ्रूटिंग करता है छत पे। तो देखिए ये हमारे घर का ऑर्गेनिक सिम है और बहुत अच्छे से हमारे छत पे वेजिटेबल अभी इस विंटर हो रहा है और अभी बैंगन भी बहुत अच्छा से हुआ है। कुछ मिली बैग का अटैक है तो उसे पानी के फव्वारा से हटा दूँगी। और ये देखिए फूल गोभी बहुत अच्छा से एकदम कसा कसा सा फूल गोभी हो रहा है। तो ये प्योर ऑर्गेनिक है, इसमें कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड्स का यूज़ नहीं है। और ये ये निकल नहीं रहा था तो इसे काट कर निकाला जा रहा है। देखिए कुछ मूली भी हमारे छत पे हुआ है और ऑर्गेनिक मूली का बात ही अलग है, एकदम इजी ग्रो है। आप छत पे आराम से इजी वे में वेजिटेबल उगा सकते हैं। तो फ्रेंड, जब तक हमारा वेजिटेबल हार्वेस्ट हो रहा है तब तक आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिएगा। देखिए ये जितना लीफ टूट रहा है, ये एक भी लीफ बाहर मैं फेंकूँगी नहीं। इसका भी मैं, मुझे खाद बनाने में बहुत इजी होता है। और अपने छत से जो भी वेस्ट निकलता है उसका सारा मैं खाद बना लेती हूँ, कोई भी पत्ता बाहर नहीं जाता है, चाहे वो ग्रीन लीफ हो चाहे ड्राई लीफ हो। देखिए इस तरफ कलरफुल फ्लावर बहुत अच्छे से खिल रहा है, ये देखिए। और इस तरफ कुछ हमारा टमाटर भी अब बहुत अच्छे से हुआ है। साइज़ देखिए टमाटर का। ये नीली ड्रम है, इसमें टोटल गार्डन का वेस्ट इसमें आता है, किचन का वेस्ट आता है और एक अच्छा खाद रेडी होता है। ये देखिए किचन वेस्ट से लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाई हूँ। और इस तरफ हमारा खट्टी लच्छी लस्सी का भी प्रयोग करती हूँ छत पे अपने प्लांट में। कोई कीड़ा वगैरह अटैक करता है तो बहुत इजी में इसको ख़त्म करता है कीड़े को। और इस तरफ देखिए हमारा पालक रेडी है, तो कुछ हार्वेस्ट कर ले रही हूँ पालक। ये देखिए ये कुछ ग्रो बैग में भी सीड में डाल दी थी, बीच में पत्ता गोभी है, साइड से पालक है। तो बहुत अच्छे से छत पे वेजिटेबल होता है। आप भी अपने छत पे वेजिटेबल लगाइए, फ्लावर लगाइए और विंटर का मज़ा लीजिए। देखिए हमारे छत से कितना अच्छा वेजिटेबल निकल रहा है, ऑर्गेनिक है, प्योर है, कोई भी केमिकल यूज़ वेजिटेबल नहीं है। और एक अमरूद भी रेडी है, उसे भी आज तोड़ ले रही हूँ। तो फ्रेंड हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।